चालाक लूम्डी और कववा चलो, मैं तुम्हें चालाक लूम्डी और कववे की कहानी सुनाता हूँ, उससे तुम्हें पता चल जाएगा एक दिन सुबह सुबह, एक कववे को एक टेस्टी चीज का पीस मिला, जो एक खिर्की के पास रखा था वाओ, आज तो मेरा लकीडे है, मुझे तो चीज खाना बहुत पसंद है वो पेड की डाल पर जाकर आराम से बैठ कया, जैसे ही वो उस चीज को खाने वाला था, उसे एक प्यार इजी आवाज सुनाई दी गुट मॉर्निंग माइ फ्रेंड, तुम तो बहुत अच्छे लग रहे हो कववे ने आसपास देखा, तो उसे एक लोम्री दिखी, जो उसे पेड के नीचे खड़ी थी लोम्री ने कहा, तुम्हारे फेडर्स बहुत सिल्की है, और चूच तो बहुत ही चमकदार और शाप है तुमसे सुन्दर कववा मैंने आज तक नहीं देखा है कववा लोम्री की जूटी तारीफ से इतना खुश हो गया, कि उसे लगा, वो सच बोल रहे है लोम्री ने जालागी से कहा, I wish मैं तुम्हारा गाना सुन सकती मैं अपनी सारी दूस्तों को तुम्हारी खुबसूर्ती और प्यारी आवास के बारे में बताऊंगी और फेर वो दूसरी तरफ मोड़ गए, जैसे कि वापस जा रही हो कववे से ये खुशी बरदाश्ट नहीं हुई, और उसने सोचा कि वो लोम्री को अपनी आवास सुना कर ही रहेगा जैसे है उसने गाने के लिए अपना मूँ खुला, उसके चूट से जीज नीचे जमीन पर गिर गया उसी समय लोम्री ने जैस से जीज लिया और खा गरी याम यह तो बहुत तीस्टी है फिर लोम्री ने कववे से कहा तुम तो बुद्धू हो, जूथी तारिफ से तुम आराम से बुद्धू बन गे, मुझे तो सिर्फ चीज चाहिए था और वो मुझे जूथी तारीफ में आ गया, तो समझी मिन्टू, हमें हमेशा उन से बच कर रहना चाहिए, जो अपने फाइदे के लिए हमारी जूटी तारीफ करते हैं सही कहा, मैंने भी अपनी पसंदीदा चॉकलिट्स दे दी, ठेक